बेसन की कढ़ी तो आपने कई बार खाई होगी, तो चलिए आज बनाते हैं हम इस टेस्टी चने दाल की कढ़ी को। और ये इतनी टेस्टी बन के तैयार होती है कि आप एक बार जब इस तरीके से बनाएंगे ना तो आप बेसन वाली कढ़ी खाना भूल जाएंगे। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है 1 कप चने की दाल, इसे रात को फुला करके रख दिया था और इस तरीके से सुबह दरदरा मैंने पीस लिया है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। और इसके बाद अब हम इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए लिया है मैंने मिक्सी का जार और उसमें डाला है एक छोटे साइज़ का प्याज, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ, और साथ ही जाएगा यहाँ पे 1.5 बड़ा चम्मच धनिया। तो मैं धनिया ज़्यादा ही इस्तेमाल कर रही हूँ। और आधा चम्मच के करीब यहाँ पे जीरा पाउडर ऐड किया है मैंने, और थोड़ा सा ही, अ, हल्दी और लाल मिर्च 1 चम्मच के करीब, और थोड़ा सा नमक ऐड करके पानी ऐड करके इसे हम पीस लेंगे। तो लीजिए ये हमारा मसाला तैयार है। अब चलते हैं इसकी ग्रेवी की तैयारी करने। तो यहाँ पे मैंने 3 बड़ा चम्मच ले लिया है जो हमने दाल को पीस करके रखा था ना उसे। अब इसे हम ले लेंगे। 3 बड़ा चम्मच लिया है मैंने, आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और 1 कप के करीब यहाँ पे मैंने दही ले लिया है। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ध्यान रहे फ्रेंड्स, दही खट्टी थोड़ी होनी चाहिए, तभी इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ के आता है। तो अब यहाँ पे हमारे सारे Ingredients रेडी हैं। चलिए अब हम इसे बनाते हैं। तो एक कढ़ाई में 2 टेबलस्पून सरसों का तेल ले लिया है, उसके साथ ऐड करेंगे यहाँ पे जीरा, और साथ ही साथ यहाँ पे मैंने ऐड किया है मेथी के दाने आधा चम्मच, 2-3 खड़ी सूखी लाल मिर्च है, और यहाँ पे एक चौथाई चम्मच के करीब हींग है। हींग आप ज़रूर से डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़े से करी पत्ते ऐड कर देंगे और यहाँ पे मैंने आधा बारीक काट के प्याज ऐड कर दिया है। प्याज ऑप्शनल है, अगर आप नहीं ऐड करना चाहते हैं तो इसे स्किप कर दें। तो देखिए थोड़ा सा प्याज सॉफ्ट हो गया है। उसके बाद हमने जो मसाला तैयार करके रखा था उसे ऐड कर देंगे। थोड़ी देर इसे हम भून लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे हमें इसे भून लेना है अच्छे से, जब तक कि ऑयल जो है इसके सरफेस पे ना आ जाए। तो इसे हम ढक करके भून लेंगे। तो देखिए 2 मिनट हो चुका है और ऑयल भी अच्छे से इसमें दिख रहा है। तो चलिए अब इसमें जो हमने दही और, अ, चने दाल का जो मिक्सचर था रेडी किया था उसे ऐड कर देंगे। तो इसे ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। और याद रहे फ्रेंड्स, जब हम इस मिक्सर को ऐड करें तो हमारा जो फ्लेम है वो एकदम लो रहना चाहिए, वरना दही जो है वो फट सकती है। तो अब यहाँ पे मैंने तकरीबन 1 लीटर के करीब पानी ऐड कर दिया है। और कढ़ी में ढेर सारा पानी आप ज़रूर ऐड करें, वरना ये गाढ़ी होते जाएगी और पकेगी नहीं अच्छे से। तो ये देखिए मैंने 1 लीटर के करीब यहाँ पे पानी ऐड कर दिया है और यहाँ पे आधा चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया है। कश्मीरी लाल मिर्च ऑप्शनल है, ये इसमें एक अच्छा सा कलर देती है, बस इसलिए हम इसे ऐड करेंगे। तो देखिए अब चलिए इसके पकौड़े हम तैयार कर लेते हैं।
तो पकौड़ों के लिए यहाँ पे जो हमने दाल बचा के रखी थी उसमें ऐड किया है बारीक कटा हुआ एक प्याज, थोड़ा सा हरा धनिया, दो चुटकी बराबर यहाँ पे मैंने हल्दी डाला है, लाल मिर्च ऐड किया है, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा ही बेकिंग सोडा। ये हमारे जो पकोड़े हैं उन्हें फ्लफ़ी करने में मदद करेगा। तो यहाँ पे एक चुटकी और ये गया दूसरा चुटकी। तो बस हमें दो चुटकी ही इसे इस्तेमाल करना है, इससे ज़्यादा हमें इसमें नहीं ऐड करना है, वरना जो पकोड़े हैं वो कढ़ी में जाते ही फट जाएंगे, मतलब घुल जाएंगे। तो चलिए इसे अब फ्राई कर लेते हैं। फ्लेम मीडियम फ्लेम रखेंगे। और यहाँ पे देखिए मैं एक बॉल ट्राई कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से ऑयल जो है वो गर्म हो गया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, पकौड़ों को इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो आप छोटे बड़े जिस भी आकार में बनाना चाहते हैं उस आकार में बना सकते हैं। मैं थोड़े बड़े बड़े बना रही हूँ। अब इन पकौड़ों को हमें अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। तो देखिए पकौड़े अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से मैं सारे बना करके रेडी कर लूँगी। तो चलिए कढ़ी की तरफ चलते हैं। तो कढ़ी को पकते पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये बहुत अच्छे से पक चुका है। आप यहाँ पे टेस्ट करके पता कर लें कि इसमें नमक की क्वांटिटी कम ज़्यादा है या नहीं। तो अगर कम है तो आप इसमें ऐड कर दें। तो पकोड़े अब इसमें हम ऐड कर देंगे, देखिए इस तरीके से, और इसे थोड़ा सा हम बॉयल होने देंगे, तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे बॉयल होने देंगे। क्यों? क्योंकि ये दाल के पकौड़े हैं तो थोड़ा टाइम लेते हैं ये पकने में। तो इसी तरीके से हम बॉयल होते हुए इसे पकाएंगे। और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली है, हमें ऐसा ही चाहिए, बाद में ये गाढ़ी होती जाएगी। तो चलिए इसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने तेल गरम किया है, उसमें सूखा लाल मिर्च ऐड किया है, करी पत्ता ऐड किया है और दो चुटकी के करीब हींग ऐड किया है। बस इसमें इतना ही हम ऐड करेंगे और साथ ही साथ थोड़ा सा कलर में के लिए आ, कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे। ये अच्छा बस कलर देगा और उससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा इसमें। तो बस इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है और डायरेक्टली हमें कढ़ी में ऐड कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी कढ़ी कितनी टेस्टी बन के तैयार हुई है।
मैं तो जा रही हूँ इसे एंजॉय करने चावल के साथ। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल।